सारस की लड़ाई बड़ी या आजम की लड़ाई, ये सवाल हमारा नहीं बल्कि A I M I am प्रवक्ता असीम वकार का है, जो आजम खान को आधार बनाकर akhilesh yadav पर निशाना साध रहे हैं, बल्कि इशारों-इशारों में आजम खान परिवार की तरफ पासा भी फेंक दिया है।
आज फिर akhilesh yadav जी ने अपने ट्विटर और फेसबुक पर एक पोस्ट डाल दी सारस को रिहाई के लिए, सारस की रिहाई के लिए, और एक बहुत बढ़िया शेर भी लिख दिया। मैं तो देख रहा हूँ इधर लगभग पैंतालीस दिन में करीब पच्चीस तीस बार ट्विटर और फेसबुक पर akhilesh yadav जी ने सारस की मोहब्बत में और सारस की रिहाई के लिए अपने ऑफिशियल ट्विटर और फेसबुक अकाउंट से पोस्ट की हैं और सरकार पे दबाव बनाया। लेकिन अफसोस इस बात का है कि सारस से जितनी मोहब्बत अखिलेश जी को हो गई है, जितनी मोहब्बत सारस से दिखा रहे हैं, अगर इतनी मोहब्बत जनाब आज़म खान साहब से दिखाई होती तो आज आज़म खान साहब और उनके परिवार की जो दुर्दशा हुई है वो दुर्दशा न हुई होती।
दरअसल अमेठी के रहने वाले मोहम्मद आरिफ ने सोमवार को सपा मुखिया akhilesh yadav से मुलाकात की है। आरिफ सारस से दोस्ती के लिए बीते दिनों चर्चा में आए थे। अखिलेश ने आरिफ से मुलाकात को अपने ट्विटर अकाउंट से शेयर किया। उन्होंने शायरी के जरिए उत्तर प्रदेश सरकार से आग्रह किया है कि वो सारस को आजाद कर दें, जो कानपुर के चिड़ियाघर में रखा गया है। आरिफ ने भी एक हरे रंग की टी शर्ट पहनी है जिस पर सारस का चित्र बना है और लिखा है सेट मी फ्री, यानी मुझे आजाद करो।
अफसोस इस बात का भी है कि सारस के लिए पैंतालीस दिन में करीब पच्चीस अट्ठाईस तीस पोस्ट akhilesh yadav जी डाल रहे हैं और आज़म खान साहब के लिए अगर इसकी दस परसेंट भी पोस्ट कर दी होती तो आज़म खान साहब और उनके बेटे की विधानसभा की सदस्यता ना गई होती और शायद उनको जेल से रिहा भी कर दिया गया होता, उनके केस भी कम हो गए होते।
बस akhilesh yadav के इसी सारस प्रेम को आधार बनाकर A I M I am प्रवक्ता असीम वकार ने अखिलेश को आड़े हाथों लिया और कह दिया कि akhilesh yadav ने पिछले एक महीने में जितनी पोस्ट सारस की रिहाई के लिए की है, अगर इसकी दस प्रतिशत पोस्ट भी आजम खान साहब के लिए कर दी होती तो उनकी और उनके परिवार की दुर्दशा न होती और उनकी और उनके बेटे की सदस्यता भी बच जाती।
अफसोस देखिए कि जैसे ही सारस को चिड़ियाघर लेके गए कैद में, अखिलेश जी सारस से मिलने फौरन पहुंच गए। वो आज़म खान साहब से जेल मिलने के लिए दो साल लग गए और सारस से मिलने के लिए फौरन।
असीम वकार ने akhilesh yadav पर तंज भरे लहजे में यहां तक कह दिया कि कहीं किसी दिन ऐसा ना हो उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ सपा प्रमुख और सारस की मोहब्बत को देखते हुए akhilesh yadav को ग्यारह सारस, ग्यारह मुर्गियां, ग्यारह बत्तखें गिफ्ट ना कर दें। असीम वकार ने यह भी सवाल किया कि akhilesh yadav ने जितनी पोस्ट सारस की रिहाई के लिए की, क्या समाजवादी पार्टी वालों ने उतनी शिद्दत से आजम खान के लिए लड़ाई लड़ी?
सारस की मोहब्बत और आज़म खान की मोहब्बत, अब अंदाज़ा आप लोग खुद लगा लीजिए। और मुझे तो एक बात का और डर है कि कहीं किसी दिन ऐसा ना हो कि जो मोहब्बत इतनी दिखाई जा रही है सारस से, कहीं किसी दिन योगी जी ग्यारह सारस, ग्यारह मुर्गियां और ग्यारह बत्तखें कहीं अखिलेश जी को गिफ्ट ना कर दें। लेकिन मैं अपनी कौम से पूछना चाहता हूं कि क्या जितनी पोस्ट सारस की रिहाई के लिए हो रही हैं, क्या इतनी ही शदीद मोहब्बत के साथ आज़म खान के लिए आप समाजवादी पार्टी वाले लोगों ने लड़ाई लड़ी? क्या इतनी पोस्ट की? नहीं की तो क्यों नहीं की?
दरअसल अमेठी के रहने वाले आरिफ को एक सारस घायल अवस्था में मिला था। उन्होंने उसकी जान बचाई, जिसके बाद परिंदे से उसकी दोस्ती हो गई। आरिफ और सारस की दोस्ती प्रदेश में काफी चर्चा बटोर रही थी। इसके कुछ दिन बाद सपा मुखिया और पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav सारस और आरिफ से मिलने पहुंच गए। उन्होंने इस मुलाकात की तस्वीर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की थी। इसके कुछ ही दिन बाद वन विभाग की टीम ने आरिफ से सारस को अपने कब्जे में ले लिया।